बली से पूछा गया, तो बली कहते हैं कि प्रभू, आप मेरे बास तो कोई स्थान में है, मैं यहां खड़ा हूँ, वो स्थान मेरा है, बाति स्थान तो आपने नाम लिया, अब केवल है तो आप मेरा शरीर है और मेरा मस्कत आपके शानर में जुखा होगा है, तीसरा परुन कहते हैं कि उन्होंने वामना उता और को अपना रूप, सोड़ा सा रूप धरंके और तहा बली, आज को नीचे के लोग देता हूँ, नीचे के लोग देते हुए, तुझे एक करी लूप में है, एक वज़त थान मनंतर आएगा, उसके बाद में तुझे इंद्रबद्वी स जीवन भर को फल तुमारे साथ रहेगा, तुम चाहे कितने जन्मों भी ले लो, साधना एक तपरस्या है, आज के लोग, आलकल के लोग कथा हैं, ना रुट्या अजी साहिं करते हैं, यह सारी बाते हैं, मेरे परमपुने साथ गुर्गेशी ने जो साधना मार्ग का अपना साधना का मार्ग चाहे कुछ भी हो, देवता जी उसको कोई रोख लिए सकते कि तुमारे साधना फलक और उतने साधना निस्था के साथ की है, बली चाहिए ने यही साधना संपन की थी और उन्हों ने जो इंद्रपदी साधना के ओले प्रहत करना के विश्क्यु भभवान इतने संकट में भी उन्होंने जब इस यंद्र की मात्ता का बात करते ब्रह्मा को का तब ब्रह्मा क्या है कि प्रभु मैं बुझे यह बात का पता नहीं चला कि भगवान विश्नु ने तो तीन पग रखे तीन पग में एक उधर गया है और क्या रहा तो पुर्शसुत में इसका मतलब होता है कि मैं दस अंगल सुन्य में चोड़कर मेरे पाउं को रखा है इसलिए तुझे भी कहता हूं मेरा यह एंदर जहाँ थाबन होता है वहां के दस अंगल का तेरे ओंपर कुछ भी नहीं होता इसमें इस पुर्श उक्ते में कहा है मैं इतना बढ़ा उतने तो इसके अत्राफ में सुन्य में चोड़कर सुन्य को बढ़ किया और जिसके बासे वास्तु इत्र है वास्तु इत्र को लगा जाएगा उसके ग्रश प्रकार का कोड़ी भाव कोई दुष पर्माव यह नहीं हुआ तो एक छोगी सी साद्ना ब्रह्मा ने विश्य को यह साद्ना आस्तर में कितने भी वास्तु इत्र को मैं उनको फुट इत्र के साद्ना बनाने के लिए मुझे समाई लगा हुआ और मैं समझता हूं बहुत कम बनाया हूं लेकि कोई भी वास्तु इत्र को ब्रह्मा इस करश को इस साद्र को स्तापन करके जिस गर में इस संत् इतने बहुत कम समय लगा है इसके इसका पता चला कि मैं एक छोटा सा प्रशना हमारे शेश्व माराज और रुदय माराज को पूछा रहा हूँ किस असारम पहली बार किस ने पुरुष सुप्त किस देवता के पूजा करते हैं कहा और कब का पुरुष सुप्त में पहले दसमें मंदल में और नवल अध्याय में ये पुरुष सुप्त के दस सुप्त है बाकि के एजरुवेद में और सामवेद में लेकर पून पुरुष स जिसको पूजा को पूजा कि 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 यह लिखा हुआ है कि उन्हें पूरी पुर्त्वी को नापा, पुर्त्वी को भी उससे उन दुकों से नहेवारन किया, भगवान ने अपना पाउं रखका है, तो उस तत्व को जहां रखा है, उस समय भगवान नारण ने जोग यंत्र तयार किया था, जो ब्रह्मा ने विश जो ब्रह्मा मंदल का वास्तु एंत्र लालो, अभी देता हूं आपके घर में मंदल में जो भी आप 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 इस्तापन करो आप उन दुकों से जाएंगे, वह मंतर भी ब्रह्मा का दिया हुआ हुआ है, और भगवान नाराण ने पुर्शुत के साथ इस एंत्र को ब्रह्मा के साथ सिद्ध कर के गया था, आज वही ब्रह्मो पुर्शत वाला ब्रह्मा उस्तु मुंदल का इंत्र, मैं आपको अद्नाल करता हूं, आपके इच्छा को तो जिसको वास्ती दोस्ता आपने घर में जोट होने का यह है, और यह बाप जाद रखो क बित्स वास्त cá को यह बार बाप साथ है, जो आपके साथ है, लगार घर में खरन होईय का जुपट्स देद्दै को बीदे दोस्ता है, बीस को जारा कि अन्त्र को जाएए उस्ति만 कर स्थर्ण कराका ज्म गारों disci को कथने में पीडरा जुरान खेता है अके विटर।ोंसर आगर करें भोलकर में सहुझ जाहल॥ भोन काशत पोहुंचरहा है। वाष्पी क किराय एक जाए खुढ बढ़े रहो चाए, व्यापार जाहे है, और कुछ여 जाहे है। आपको व्याप बंद पड़ा है या व्याप नियु रहा है या आपके किसी में इपरास और आयए कॉस्ट अरा है? ब्रह्म्न वास्तु दोष्ट देवाला गेंग्र वाक्न वास्तु गुन्वाइन है, जो भी चाहते हैं वो ले लेकर आए, मैं उसको आपको प्रजिश करके हुए, उसका प्राहिश करके आपको देता हूं, और माला इले की सब्रोड़ करेंगी, जो भी जिनकी इचा है, कि अरणी ब्रह्म्नुम् perspectives करेंगी करेंगी, जो एफां से CC управ. हुएंगी, जो भी चैने यारणी वहईको आपको आपको महते।